नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Welcome to Neelam's veg Tadka. दोस्तों, आज मैं यूपी की बहुत ही स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि है मटर का निमोना, और ये रेसिपी स्पेशली सर्दियों में बनाई जाती है। यूपी और बिहार में बहुत ही फ़ेमस है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मटर के निमोना बनाने
मटर का निमोना बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी मटर, ये लगभग 250 ग्राम है। साथ ही में प्याज, दो टमाटर, थोड़े से हरी मिर्च और गार्लिक क्लोव्स और थोड़ा सा जिंजर, साथ में धनिया। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें धनिया और मिर्ची को एक साथ ग्राइंड कर लेना है। मसाला तैयार करेंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया और जिंजर का टुकड़ा छोटा छोटा कट कर लेते हैं, जिसे ग्राइंड करने में आसानी होगी। और हरी मिर्च मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। गार्लिक और साथ में थोड़ा सा पानी डाल के इसे ग्राइंड कर लेते हैं। हमारा हरी चटनी का मसाला तैयार हो गया है। इसे बहुत ज़्यादा फाइन नहीं पीसना है दोस्तों, क्योंकि हम इसे पकाएँगे तो इसे निकाल लेते हैं। और इसी जार में हम अब जो हमारी हरी मटर थी उसे भी ग्राइंड कर लेते हैं। जार को वॉश करने की ज़रूरत नहीं है तो इसमें डाल देते हैं मटर और इसे थोड़ा सा पानी अगर आपको ज़रूरत लगे तो डाल के इसे भी ग्राइंड कर लीजिए। तो ये तैयार हो गया, इसे निकाल लेते हैं। मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल गरम किया है। ये सरसों का तेल है, आप चाहें तो कोई सा भी तेल ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर लिए हैं दो आलू, जिन्हें मैंने कट करके अच्छे से वॉश कर लिया है। आप चाहें तो आलू को किसी भी आकार में कट कर सकते हैं। तो सबसे पहले पोटैटो को हमें फ्राई करना है। तेल गरम हो गया है तो सबसे पहले पोटैटो को फ्राई कर लेते हैं, क्योंकि अगर आप बिना फ्राई किए डालेंगे तो ये मसाले में पकने में बहुत टाइम लेंगे। तो इन्हें अच्छे से कुक कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं। देखिए ये भी थोड़े से हार्ड लग रहे हैं, तो इन्हें लगभग एक मिनट के लिए और पका लेंगे। आप चाहें तो पोटैटो को बॉईल भी कर सकते हैं, लेकिन फ्राई करने से हमारे निमोने का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो चलिए पोटैटो पक चुके हैं, इन्हें निकाल के अलग रख लेते हैं। इसी कढ़ाई में हम मसाला भी पकाएंगे, तो इसके लिए मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा जीरा, साथ ही में पिंच ऑफ हींग, और कटा हुआ प्याज। प्याज को दोस्तों बहुत ही बारीक कट करने की ज़रूरत नहीं है, तो इसे अच्छे से पका लेते हैं। बस सुनहरा भूरा होने तक इसे पकाना है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी चटनी का मसाला जो हमने तैयार किया था। और दोस्तों यकीन मानिए ये मसाले का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ये पक चुका है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ टमाटर। टमाटर मैंने यहाँ पर दो लिए थे, उन्हें भी बहुत बारीक कट करने की ज़रूरत नहीं है। तो सॉफ्ट होने तक इन्हें पका लेते हैं। टमाटर भी पक चुके हैं दोस्तों। तो अब इसमें हम डाल देते हैं हरी मटर का पेस्ट। इसे भी लगभग एक मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। आप देख सकते हैं कि तेल सारा एब्जॉर्ब हो चुका है, यानी मटर हमारे पक चुके हैं। तो अब इसमें हम डाल देते हैं मसाले। मसाले में मैं डाल रही हूँ इसमें हल्दी पाउडर, गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर दोस्तों पूरी तरह से ऑप्शनल है क्योंकि हमने इसमें पहले ही हरी मिर्च डाली हुई थी। तो अगर आपको तीखा पसंद है तो आप डाल सकते हैं। मसालों को भी अच्छे से पका लेते हैं। तो मसाले भुन के तैयार हो गए हैं। अब इसमें डाल देते हैं पानी। आपको जैसी भी कंसिस्टेंसी चाहिए आप उसके हिसाब से पानी डाल सकते हैं। तो अब इसमें डाल देते हैं नमक। और ये देखिए फिर से पकना शुरू हो गया है। और अब इसमें हम डाल देंगे पोटैटो जो हमने पहले से फ्राई किए हुए थे, ताकि उसमें भी सारे मसाले का टेस्ट और फ्लेवर आए। तो इसे लगभग एक मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे। ढक देते हैं इसे। एक मिनट हो चुका है दोस्तों, मतलब हमारा मटर का निमोना बन के तैयार हो चुका है। देख लेते हैं। अभी आपको इसे थोड़ा पानी लग रहा होगा, लेकिन ये जब थोड़ा सा ठंडा होगा तो ये और थिक हो जाएगा। गैस ऑफ कर देते हैं।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। सर्व कर लेते हैं इसे। आप चाहें तो इसे रोटी, पराठा या फिर प्लेन राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। सर्दियाँ ख़त्म होने से पहले ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। आप देख सकते हैं ये पहले से काफ़ी थिक दिख रही है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।